और हुआ ऐसा कि उस समय में जब मैं student बन गया और मैं research scholar बन गया तो morning prayer session जो हमारा होता है college के अंदर में उसमें कुछ न कुछ बच्चे हर गुरुवार को हर मंगलवार को और शुक्रवार को वो बात वारतलाप करते हैं कि अपने कुछ अनुभव सुनाते हैं तो ऐसा एक बच्चा मेरे पास में आगी sir मेरी नंबर आने वाला है आप मेरी rehearsal सुन लीजिए तो मैंने का साँ सब्रो मनें तो बता तुमारा क्या अनुभव रहा तो कहता है sir मैं कुछ समय पहले भगवान बाबा के सानिध्य में गया है मेरा birthday था तो मैंने भगवान बाबा ने मेरी ट्रे को ब्लेस किया उसमें कुछ लवंग थे, कुछ कैशू से, कुछ पैन था, कुछ और चीज़ें थी, भगवान बाबा ने ब्लेस किया उनको, और मैंने बाबा का पाध नमस्कार लिया, तो फिर मैंने भगवान बाबा के पास जाकर उनके कान में कहा, बाबा, मैं एक ब्राहमन हूँ, ब्राह help ever and hurt never बगवान कहते हैं तुम इसी को अपने जीवन में उतार लो इससे बड़ा कोई और मंत्र नहीं है यही मेरे जीवन का सार भी है love all and serve all help ever and hurt बबबा कहते हैं यह मंत्र है इसका जब करते रहो तुम साही में ही बन जाओगे अपने जीवन को तुमारे लिए कोई और मंत्र के जुरूत नहीं है तो उसने का बावा वो तो सही है सबको आपने यह मंत्र दिया है पर मेरे लिए कोई सीक्रेट सा मंत्र को दे जीजा मेरे पिता जी ने बोला कि देखो भगवान बावा से गुरु कोई और नहीं है और तुम्हें ब्रह्मन पुत्र हो, तुम्हें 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 तु उसका अपने जीवन में तुम्हें अनुकरन करना होगा जै कहां बाबा मैं करूंगा तो भगवान बाबा ने उसके कान में बोला देखो मंत्र है और वो तेलगु बोई है तेलगु आंधर से ही आता है भगवान बाबा ने बोला देखो मंत्र है लवू नवू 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 लवू नवू नवू like a small poetic mantra बावा ने का इस शन इस शन फिर्दे में पूनतह प्रेम और उस प्रेम से उजागर हुई चेहरे पे मुस्कान हर शन को ऐसा बनाओ तो तुम्हारा वो हर शन जो होगा एक आध्यात्मिक पल बन जाएगा और इस प्रकार तुम्हारा हर पल अगर अध्यात्मिक बनेगा तो तुम्हारा जीवन भी अध्यात्मिक बन जाएगा तुम्हारा जीवन भी आधर्श बन जाएगा